हेलो स्टूडेंट्स, ये क्लास डीआरटी फर्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फर्स्ट पोजिशनिंग। अपना टॉपिक चल रहा है लोअर लिम्ब, यानी लोअर लिम्ब की अपने स्टडी कर रहे थे, जिसमें अपन ने क्या है नी जॉइंट का एपी व्यू पढ़ लिया था, या नी जॉइंट के व्यूज़ अपने पढ़ रहे थे, वही व्यूज़ अपने आगे आज स्टार्ट करते हैं। आज अपने बात करते हैं नी जॉइंट के एपी इरेक्ट व्यू की। एपी व्यू अपन ने किया था, आज करेंगे अपने AP erect view, erect position में, जिसको अपने क्या बोल सकते हैं, वेट बियरिंग व्यू। क्योंकि जब पेशेंट खड़ा होता है तो उसका पूरा वेट बियर कौन करता है, नी जॉइंट। तो इसको अपने क्या है, वेट बियरिंग व्यू भी बोल सकते हैं। बोथ लेग नी जॉइंट, ये किसमें होता है, दोनों लेग्स में का नी जॉइंट का एक साथ में व्यू होता है, यानी दोनों नी जॉइंट को अपने एक ही इमेज में व्यू लेते हैं। यानी लेग्स का पूरा वेट ये गेन करती है तो वेट बियरिंग व्यू हो गया। अब बात करें अपने इसके इंडिकेशन की। इंडिकेशन क्या रहेगा, तो देखो, to investigation the angle of femur to tibia. Tibia का एंगल अपने फीमर के साथ जो टीबिया का एंगल होता है उसको अपने चेक करते हैं। और देखो, this view is performed for both leg and knee joint deformity. ये व्यू का क्या करता है, दोनों नी जॉइंट को और उस जॉइंट की डिफॉर्मिटी को देखने के लिए अपने व्यू किया जाता है। यानी फीमर और टीबिया के एंगल को देखते हैं, दोनों नी जॉइंट को एक साथ देखते हैं, जिसमें अपने जॉइंट की डिफॉर्मिटी को देखते हैं। नेक्स्ट अपने बात करते हैं कैसेट साइज। कैसेट का साइज क्या रहेगा, तो नॉर्मल जो अपना कैसेट साइज रहता है वो है आठ दस और दस बारह का। उसके बाद आती है अपने पोजीशन ऑफ पेशेंट। पेशेंट की पोजीशन क्या रखेंगे, तो पेशेंट की पोजीशन क्या रहेगी, देखो, this view is done in erect condition. अपन ने पहले ही बताया था कि ये व्यू कैसे होता है, इरेक्ट एपी व्यू है, तो इरेक्ट व्यू में होगा, इरेक्ट पोजीशन में होगा। वेट बेयरिंग है, वेट बेयरिंग का बता जब पेशेंट खड़ा रहता है, तो ये व्यू कब किया जाता, यानी कौन सी कंडीशन में होगा, इरेक्ट कंडीशन में, यानी पेशेंट को खड़ा करके अपने व्यू लेंगे। Patient is erect AP position, cassette is a placed on horizontal stand. Patient को क्या अपने एपी इरेक्ट पोजीशन में खड़ा करेंगे और कैसेट को हॉरिजॉन्टल लगाते हैं अपने, जो हॉरिजॉन्टल स्टैंड लगा होता है उस पर अपने कैसेट को लगाते हैं। जो अपना चेस्ट का स्टैंड होता है उसी पे क्या अपने लेग का एपी इरेक्ट व्यू करने के लिए कैसेट लगाते हैं। और कैसेट कहाँ लगेगी? नी जॉइंट के पास। तो देखो यानी पेशेंट को अपन ने क्या एपी व्यू में खड़ा कर दिया, दोनों नी जॉइंट अपने पास पास में रहेगी और कैसेट को क्या अपने हॉरिजॉन्टल कैसेट स्टैंड पे लगाएंगे। इसके नेक्स्ट देखो क्या है बता रखा है, both knee radiography in one film. इसमें अपने क्या है दोनों नी की रेडियोग्राफी एक ही फिल्म में करते हैं। इसके बाद अपना आता है पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन क्या रखेंगे, तो देखो the cassette centre is placed at the level with medial tibial condyle. जो अपना टीबियल कॉन्डाइल होता है यानी टीबिया का जो कॉन्डाइल्स होता है वो कहाँ रहना चाहिए अपना कैसेट के सेंटर पॉइंट में। एंड जो कैसेट का सेंटर पॉइंट है वो अपने कहाँ रखते हैं, जो टीबियल कॉन्डाइल होता है उसके बिल्कुल बराबर में, और जिसमें अपने दोनों नीज क्या है इक्वल आनी चाहिए। इसके बाद अपने बात करते हैं सेंटरिंग की। सेंटरिंग कहाँ रखेंगे, तो देखो centre ray should pass between both the patella at right angle to the film. Centre ray कहाँ से जाएगी अपनी, दोनों पटेला के बिल्कुल बीच में से। ये दिखा रखा है कि दोनों पटेला के बीच में से अपनी सेंटर रे पास आउट होगी और कैसेट लगी है दोनों पटेला के पीछे, दोनों नी जॉइंट की अपने को इमेज लेनी तो उनके बीच में ही अपने सेंटरिंग करते हैं।
इसके बाद देखो डायग्राम में अपन को दिखा रखा है कि पेशेंट इरेक्ट पोजीशन में, इरेक्ट एपी पोजीशन में खड़ा है और कैसेट कहाँ लगा रखी है, नी जॉइंट के बिल्कुल पीछे। और जो अपना पटेला है वो कहाँ आ रहा है, कैसेट के बिल्कुल बीच में आ रहा है। जिसमें अपन ने सेंटरिंग की है वो भी कहाँ की है, दोनों पटेला के बिल्कुल बीच में सेंटरिंग की हुई है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा, तो देखो lower end of femur and upper end of tibia and fibula are clearly seen but patella is superimposed on femur. अपने को लोअर एंड फीमर का और अपर एंड टीबिया और फिबुला का क्लियरली सीन हो जाएगा और जो पटेला होगा वो क्या है, फीमर को सुपरइम्पोज करेगा। जो अपने को नॉर्मल एपी व्यू में दिखाई देता है वही क्या है, वेट बियरिंग में दिखाई देगा। इसके बाद नेक्स्ट देखो अपने को इमेज दिखा रखी है एपी वेट बियरिंग व्यू की, जिसमें दोनों नीज अपने को क्लियरली दिखाई दे रही है। टीबिया और फिबुला का अपर पार्ट, फीमर का लोअर पार्ट अपने को दिखाई दे रहा है और पटेला फीमर पे सुपर इम्पोज्ड अपने को दिखाई दे रहा है। इस प्रकार से अपने को क्या है, एपी इरेक्ट व्यू या नी जॉइंट का वेट बियरिंग व्यू दिखाई देता है। उसके बाद अपने बात करते हैं एक्सपोजर की। एक्सपोजर कहाँ रहेगा, देखो डिस्टेंस रहेगी 90 टू 100 सेंटीमीटर, केवी रहेगा अपना 55 से 60, एमएस रहेगा 20 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। ये अपना एक्सपोजर जिसमें अपने नी जॉइंट का व्यू अपने को सीन हो जाता है। इसके बाद एक नोट लगा के बात बताई गई है, देखो a comparative study of both knee joint can be done to assess any pathology. दोनों नी जॉइंट का अपने व्यू किस लिए करते हैं, उनका कंपैरिजन करने के लिए या कोई भी पैथोलॉजी हो गई उसको चेक करने के लिए।
यानी ये अपना क्या है, नी जॉइंट का एपी इरेक्ट व्यू हो गया, जिसमें अपन पेशेंट को खड़ा करके व्यू लेते हैं और कैसेट को दोनों नी जॉइंट के पीछे लगाते हैं, सेंटरिंग करते हैं अपने दोनों नी जॉइंट के बीच में, हम दोनों पटेला के बिल्कुल बीच में अपने सेंटरिंग करते हैं। और दोनों नी जॉइंट का एक साथ किस लिए जा, किया जाता है, नी जॉइंट को आपस में कंपैरिजन करने के लिए या फिर कोई भी पैथोलॉजी हो गई है उसको चेक करने के लिए। इसके बाद आता है अपना पटेला का। पटेला क्या है, सिस्मोइड बोन है, यानी बिल्कुल एक गोल गोल बोन होती है जो क्या है नी जॉइंट पे होती है और ये फीमर को सेंट्रलाइज्ड यानी फीमर के लोअर पार्ट में रहती है। इसके पोस्टीरियर पार्ट से मिलकर क्या है, नी जॉइंट बनता है। इसके लिए व्यू होता है अपना एक्सियल व्यू। तो एक्सियल व्यू की बात करें तो क्या सा हो गया, इंफीरियर टू सुपीरियर व्यू। इस व्यू का एक स्पेशल नेम होता है, इसको अपने बोलते हैं skyline व्यू। यानी skyline मतलब जैसे आपने को आसमान में सूरज दिखाई देता है स्काई में, उसी प्रकार क्या है अपने को क्या है पटेला अलग ही एक आकृति में अपने को दिखाई देगा। तो इस व्यू को अपने बोलते हैं skyline व्यू। तो इसके इंडिकेशंस की बात करें तो इसका इंडिकेशन रहेगा to see the fracture and pathology condition of patella. Patella में कोई भी फ्रैक्चर हो गया है या पटेला की कोई भी पैथोलॉजी कंडीशन है उसको चेक करने के लिए अपने व्यू किया जाता है। इसके बाद अपने बात करते हैं कैसेट साइज़ की। कैसेट का साइज़ क्या रहेगा, देखो कैसेट साइज़ अपना रहता है आठ दस और दस बारह का, जो कि नॉर्मल अपने व्यू में रहता है। पोजीशन ऑफ पेशेंट, पेशेंट की पोजीशन क्या रहेगी, तो अपना व्यू कौन सा है, पटेला व्यू, skyline व्यू। तो पेशेंट की पोजीशन देखो कैसे रहेगी, patient prone on the table, patient x-ray table पे प्रोन लेटेगा यानी उल्टा लेटेगा। Patient affected knee is placed on the cassette, जो पेशेंट की अफेक्टेड नी होगी उसको अपने क्या करेंगे, कैसेट पे रखेंगे, यानी पेशेंट को प्रोन पोजीशन में लेटाएंगे और पेशेंट की अफेक्टेड नी, अफेक्टेड नी को अपने कैसेट पे रखते हैं।
नेक्स्ट देखो, the knee is flexed as much as possible. Knee को क्या क्या होगा, जितना पॉसिबल होता है उतना अपने क्या करेंगे, फ्लेक्स करेंगे, क्योंकि नी में क्या है, फ्रैक्चर हुआ है या कोई पैथोलॉजी कंडीशन है तभी पेशेंट अपने पास आया है, तो अपने नी को क्या है ज़्यादा फ्लेक्स नहीं करेंगे, जितना पॉसिबल होता है उतना ही फ्लेक्स करेंगे। The tibia and fibula steadied either by a bandage और हेल्ड बाय हैंड। टीबिया और फिबुला को संभालने के लिए यानी उनको स्थिर करने के लिए क्या करेंगे, या तो उसको बैंडेज से सही करेंगे या उसको हाथ से पकड़ के एक जगह स्थिर कर देंगे ताकि वो हिले नहीं और अपनी इमेज क्या क्लियर आ जाए। नेक्स्ट है अपना पोजीशन ऑफ पेशेंट। पेशेंट की पोजीशन ऑफ कैसेट, कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी, तो देखो the cassette is placed under the affected knee joint. Cassette कहाँ रखी जाएगी, जो अपनी अफेक्टेड नी जॉइंट होता है उसके बिल्कुल नीचे अपनी कैसेट रखी जाएगी। इसके बाद देखो अपने को एक डायग्राम दिखा रखा है जिसमें पेशेंट की पोजीशन, कैसेट की पोजीशन और सेंटरिंग दिखा रखी है। पेशेंट की पोजीशन क्या है, पेशेंट प्रोन पोजीशन में लेटा हुआ है, नी को क्या है कैसेट पे उसने रख रखा है और जितना नी को फ्लेक्स कर रखा है पेशेंट ने किया हुआ है। फिर कैसेट कहाँ रखी हुई है, बिल्कुल नी जॉइंट के नीचे। और सेंटरिंग कहाँ हो रही है, देखो इसकी सेंटरिंग बिल्कुल पटेला पे हो रही है और 15 डिग्री का एंगल इसको हेड की तरफ यानी जो इसका फुट है लोअर लेग है उसकी तरफ दिया हुआ है। इसके बाद अपने बात करते हैं सेंटरिंग की। सेंटरिंग देखो उसमें अपने डायग्राम में अभी अपन ने देखी थी कहाँ की हुई थी, देखो central ray over the patella at an angle 15 degree to the lower leg. Centering कहाँ की हुई थी अपनी, पटेला पे बिल्कुल सेंटरिंग की हुई है और 15 डिग्री का एंगल पटेला की तरफ दिया हुआ है, सॉरी 15 डिग्री का एंगल लेग की तरफ दिया हुआ है। तो लेग कौन सी तरफ अपने हेड की तरफ फ्लेक्स की हुई है तो उसकी तरफ अपना एंगल हो जाएगा।
इसके बाद अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की, यानी जो अपनी इमेज आती है उसमें अपने को क्या दिखाई देगा। देखो, patella is clearly seen separated from lower end of femur bone. Patella है वो अपने को क्लियरली सीन होता है और जो लोअर एंड ऑफ फीमर है उससे बिल्कुल अलग दिखाई देता है। बाकी सभी व्यू में क्या है, अपने को पटेला फीमर पे सुपर इम्पोज दिखाई देता है, इसलिए अपन ने क्या पटेला का ये स्पेशल व्यू है skyline व्यू, जिसमें अपने को पटेला क्या है फीमर, फीमर बोन पे सुपर इम्पोज नहीं होता है और सभी बोन से अलग क्लियरली सीन होता है। इसके बाद देखो अपने को डायग्राम दिखा रखा है, इसमें दिखा रखा है फीमर के कॉन्डाइल्स के ऊपर अपने को क्या है पटेला क्लियरली सीन हो रहा है। जैसा कि अपन ने कई बार पेंटिंग वगैरह में देखा है, जैसे अपने को पर्वत के बीच से सूरज निकलता हुआ दिखाई देता है, उसको अपने क्या बोलते हैं, skyline व्यू। तो उसी प्रकार क्या है, दो कॉन्डाइल्स के बीच में अपने को पटेला बिल्कुल क्लियरली और सेपरेट सभी बोन से अलग अलग क्लियरली सीन हो रहा है। तो ये कौन सा व्यू हो गया अपना, skyline व्यू। इसके बाद अपने बात करते हैं एक्सपोजर की। एक्सपोजर क्या रहेगा, डिस्टेंस रहेगी अपनी 90 टू 100 सेंटीमीटर, केवी रहता है अपना 55 से 60, अमेज रहता है अपना 10 से 15 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। यहाँ देखो अपने को पटेला की एक दूसरी इमेज दिखाई गई है जिसमें अपने को क्या पटेला क्लियरली सीन हो रहा है, पर इस इमेज को ध्यान से देखो, इसमें क्या है अपने को पटेला में फ्रैक्चर दिखाई दे रहा है। जो अपनी इमेज होती है उसमें पहले जो इमेज थी वो क्या है, नॉर्मल इमेज थी। ये इमेज किसकी है, पटेला के फ्रैक्चर की। इसमें अपने को पटेला का फ्रैक्चर क्लियरली सीन हो रहा है। तो पटेला क्या सबसे अलग और क्लियरली सीन हो रहा है और उसका जो फ्रैक्चर है वो भी अपने को क्लियरली सीन हो रहा है। तो पटेला को अलग और सेपरेट देखने के लिए अपने व्यू किया जाता है। बाकी व्यू में क्या है, पटेला सुपरइम्पोज दिखाई देता है, तो पटेला को क्लियरली सीन करने के लिए अपने skyline व्यू किया जाता है। इसमें जो इमेज आती है वो अपने को skyline व्यू की तरह दिखाई देती है।
पटेला के skyline व्यू में पेशेंट की पोजीशन क्या रहती है देखो, पेशेंट को प्रोन टेबल पर लेटाया जाता है। प्रोन लेटाने के बाद पेशेंट की नी को जितना फ्लेक्स किया जा सकता है उतना फ्लेक्स करते हैं। पेशेंट के पटेला में फ्रैक्चर है तो जितना पॉसिबल होता है उतना ही फ्लेक्स करेंगे। उसके बाद पटेला पे बिल्कुल डायरेक्ट सेंटरिंग करेंगे और 15 डिग्री का दे, एंगल देंगे हेड की तरफ या लोअर लेग की तरफ। उसके बाद जो अपने को इमेज दिखाई देती है वो पटेला सबसे अलग और क्लियरली सीन हो जाता है और उसमें कोई भी बोन सुपरइम्पोज नहीं करती है, उसमें कोई फ्रैक्चर वगैरह तो इस तरह से अपने को फ्रैक्चर दिखाई दे जाता है। ये अपना क्या है, पटेला का skyline व्यू कंप्लीट होता है। आगे पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
नेक्स्ट देखो, the knee is flexed as much as possible. Knee को क्या करेंगे, फ्लेक्स करेंगे, जितना नी फ्लेक्स हो सकती है, क्योंकि टेला में कोई फ्रैक्चर पैथोलॉजी कंडीशन है तो अपनी जितनी पॉसिबल होगी उतनी ही करेंगे, ज़्यादा प्रेशर अपने नहीं बनाएंगे। The tibia and fibula steadied either by a bandage और हेल्ड बाय हैंड। टीबिया और फिबुला को संभालने के लिए या उनको रोकने के लिए अपने क्या करेंगे, कोई भी बैंडेज से बांध देंगे, या फिर क्या करेंगे, पेशेंट के हैंड से उसको होल्ड करवा देंगे, या साथ में अटेंडर होता है उसको अपने बोल के टीबिया और फिबुला को यानी नी को फ्लेक्स करेंगे और टीबिया फिबुला को हाथ से पकड़ के उसको एक जगह स्थिर करवा देंगे। इसके बाद आती है अपनी पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन कहाँ लगेगी, तो देखो the cassette is placed under the affected knee joint. Cassette कहाँ लगाएंगे, जो अपना अफेक्टेड नी जॉइंट होता है उसके बिल्कुल नीचे।